आज हम लोग स्टार्ट करेंगे basics of multiplication और इसमें स्टार्ट करेंगे हम लोग सिंगल variables. ठीक है, सिंगल variables मतलब एग्जाम्पल ले लेते हैं ए। ठीक है, तो वेरिएबल हम लोग का एक ही रहेगा, मतलब सिंगल वेरिएबल मतलब सिर्फ एक टर्म ही लेंगे, बाकी सेम टर्म को सेम टर्म से जब multiply करेंगे तो क्या होगा, कितना पॉसिबिलिटीज आ सकता है, वो आज हम लोग देखेंगे। इससे पहले हम लोग एडिशन सब्ट्रैक्शन का कर चुके हैं हम लोग। ठीक है, अब हम लोग मल्टीप्लिकेशन पे देखेंगे क्या होता है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। जैसे एग्जांपल ले लिए ए इंटू ए, तो ए इंटू ए क्या होता है, हम लोग को पता है कि ए स्क्वायर होता है, बट ए स्क्वायर आया कैसे। ठीक है, तो इस ए स्क्वायर को समझने के लिए हम लोग को इस तरह से देखना पड़ेगा। जैसे हमने लिखा कि ए इंटू ए, ठीक है, तो ए इंटू ए का मतलब होता है ए टू दी पावर वन। ठीक है, ए टू दी पावर वन मतलब ए के पास कुछ नहीं है, मतलब उसका पावर वन है। ठीक है, और इस ए के पावर भी कुछ नहीं है, मतलब इसका पावर वन है। तो ए इंटू ए, ठीक है ना, जब भी बेस सेम रहता है, ठीक है, तो जो इसका पावर होता है वो ऐड हो जाता है। बट कब, कंडीशन है जब मल्टीप्लिकेशन का केस हो। ठीक है, तो ए इंटू ए क्या हो जाएगा, A one, A to the power one plus one. मैंने बोला ना कि जब भी बेस सेम रहेगा, मल्टीप्लिकेशन है, तो पावर ऐड हो जाएगा, तो वन प्लस वन हो गया, और वन प्लस वन हम लोग को पता है टू होता है। तो क्या हो गया, देखिए ये और ये दोनों सेम है ना। ठीक है, ए स्क्वायर होता है। अब थोड़ा सा कुछ और एग्जाम्पल ले लेते हैं, उससे और हम लोग को बेहतर समझ आएगा। तो एग्जाम्पल ले लेते हैं A into A into A, इसका पावर कुछ नहीं मतलब वन है, इसको हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं A to the power one plus one plus one कितना हो गया, ए टू दी पावर थ्री। इस तरह हम लोग एग्जाम्पल एग्जाम में नहीं लिखना, हम लोग को डायरेक्टली ये लिखना है। ठीक है, हाँ, अगर ज़्यादा बड़ा नंबर हो तब हम लोग इस तरह से कर सकते हैं, बट आपको ये डायरेक्टली ही लिखना पड़ेगा एग्जाम में, या फिर कभी आ, आपको दिक्कत हुआ तो इस तरह से आप ये काम कर सकते हैं। ठीक है, कुछ और एग्जाम्पल ले लेते हैं, थोड़ा नंबर दूसरा लेके। ठीक है, जैसे मैंने ले लिया A to the power four into A to the power मान लीजिए two into A to the power three कर दिया। अब इसको जोड़, अब इसको मैं लिखना गया तो ए बेस सेम है, मल्टीप्लिकेशन है, तो क्या हो जाएगा four plus two plus three, तो ये कितना हो जाएगा, ए बेस सेम था, पावर ऐड हो गया, four plus two plus three हो गया, तो four plus two six, six plus three nine, तो ये हो गया आपका आंसर डायरेक्टली। ठीक है, थोड़ा सा और एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे एग्जांपल ले लिया ए टू दी पावर मान लीजिए फोर ही ले लेते हैं, into A to the power two ले लेते हैं, ठीक है, और into A to the power minus मैं ले लेता हूँ फाइव। ठीक है, अब क्या करना है, जैसा सब मैं करता हूँ ऐसे ही करूँगा। ए To the power four plus two minus five, ठीक है। और ये ए जैसा है वैसे लिखा गया, four plus two six, six minus five one, ये हो गया आपका आंसर फाइनल, ठीक है। होप आप ये समझ चुके होंगे। तो कुछ और एग्जाम्पल हम लोग ले लेते हैं, ठीक है। बट इससे पहले हम लोग BASIC MULTIPLICATION के रूल समझ जाते हैं कि क्या होता है ये, ठीक है। मैं यहाँ, मैं यहाँ लिखता हूँ, ठीक है। तो एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल है, अ, प्लस इंटू प्लस, ये एग्जाम्पल नहीं है, अब ये रूल है। प्लस इंटू प्लस क्या होता है, प्लस होता है, ठीक है। माइनस इंटू माइनस क्या होता है, माइनस इंटू माइनस ये भी होता है प्लस, प्लस इंटू माइनस क्या होता है, तो ये होता है माइनस। फिर माइनस इंटू प्लस क्या होता है, ये भी होता है माइनस, ठीक है। अभी देखिएगा कि प्लस लिखा हो, फिर यहाँ भी प्लस है इंटू, फिर मैंने ब्रैकेट में दे दिया, तो ये ब्रैकेट मैंने क्यों दिया, ठीक है। ब्रैकेट देने का मतलब है कि दो साइन जब हो, तब जब भी हमको दो साइन एक साथ दिखो तो उसको हम, हम लोग ब्रैकेट से इसको सेपरेट करते हैं, क्योंकि दो साइन एक जगह नहीं लिखा सकता ना, तो मैं, मैं उसे ब्रैकेट से सेपरेट कर दिया, इसलिए प्लस इंटू प्लस क्या हो गया, plus, minus into minus plus, plus into minus minus, और माइनस इंटू प्लस माइनस, ठीक है। इतना आपको ध्यान में रखना है। अब कुछ एग्जाम्पल हम लोग इसी से रिलेटेड देख लेते हैं, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला वाला एग्जाम्पल ले लेते हैं यहीं पर, ठीक है। तो क्या होगा, प्लस और प्लस में है, तो मतलब जो अगर एग्जाम्पल मैं लिया हूँ ए वेरिएबल मैंने इसी पे सिर्फ देख रहा है ना, तो अभी मैं इसी से डील करता हूँ। तो ए इंटू ए, अभी देखिए ए का साइन आगे क्या है, कुछ नहीं है, मीन्स प्लस है। अभी ए का आगे आपको तो यहाँ इंटू दिख रहा है ना, मगर ये ए का अपना साइन क्या है, प्लस ही है, ये भी प्लस ही है। तो ए इंटू ए तो हमको पता है क्या होता है, ए स्क्वायर, जो पहला एग्जाम्पल में हम लोग देख चुके हैं। बट आगे साइन क्या होगा, ये भी प्लस है, ये भी प्लस है, तो प्लस इंटू प्लस, यहाँ देखिए पहला वाला तो प्लस हो गया। अब लिखो नहीं लिखो कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा एग्जाम्पल ले लेते हैं इसका, ठीक है। मान लीजिए माइनस ए इंटू ए है, आपको आ गया एग्जाम पे या कहीं भी, ठीक है। तो minus A into minus A पूछा गया, तो ए इंटू ए तो पता है यहाँ दिया हुआ है, है ना, यहाँ पर भी हम लोग निकाल चुके हैं। तो ए इंटू ए क्या होता है, ए स्क्वायर, ठीक है। तो माइनस इंटू माइनस, यहाँ से देख लीजिए माइनस इंटू माइनस क्या होता है, प्लस होता है। तो प्लस आप लिखो नहीं लिखो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है।
फर्क पड़ता है बट अभी नहीं, वो मैं जब एग्जांपल लूँगा और कुछ भी दूसरे जगह मैं बताऊँगा, अभी यहाँ पर इसका जरूरत नहीं है, ठीक है। तीसरा एग्जाम्पल ले लेते हैं इसका, तो प्लस इंटू माइनस है तो प्लस इंटू माइनस क्या होगा, मान ए हो गया इंटू माइनस ए हो गया, है ना। तो ए इंटू ए क्या होता है, ए स्क्वायर होता है, प्लस इंटू माइनस माइनस होता है, ठीक है। इसका भी एग्जाम्पल ले लेता हूँ यहाँ पर, ठीक है, ये सेपरेट है, ये अलग है ना। इसका एग्जाम्पल ले लेता हूँ क्या, minus a into plus a, ठीक है। साइन को सेपरेट करने के लिए मैं ब्रैकेट दे रहा हूँ, बार बार मैं बोल दे रहा हूँ, ठीक है। तो ए इंटू ए क्या हो गया, ए स्क्वायर, और माइनस इंटू प्लस माइनस होता है, यहाँ से आप देख लीजिए, ठीक है। तो इतना अगर इसका आपको concept आपको समझ आ गया होगा I think, ठीक है, होप you understand. कुछ और एग्जाम्पल ले लेते हैं मल्टीप्लिकेशन में, ठीक है। इसको मैं रफ कर देता हूँ, ठीक है, इसको मैं रफ नहीं कर रहा हूँ, इसको रफ कर देता हूँ। कुछ और एग्जाम्पल लेके समझाता हूँ तो आपको शायद और अच्छा समझ आए। और पढ़ते समय आप कॉपी और पेन हाथ में रखें और साथ ही साथ आप लिखते चले, तो इससे क्या होगा, आपको और अच्छा से समझ आएगा। तो थोड़ा सा और एग्जाम्पल ले लेते हैं हम लोग। मान लीजिए, अच्छा पहले हम लोग ब्रैकेट का, ब्रैकेट से डील कर लेते हैं। ब्रैकेट का क्या इंपॉर्टेंस है, मान लीजिए मैं लिखा हूँ a whole to the power one, इसको हम लोग बोलते हैं a whole to the power one. अगर ऐसा है तो इसका मतलब होता है ए टू दी पावर वन, और इसका मतलब होता है ए, क्योंकि वन लिखे नहीं लिखे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। हाँ, जीरो है वन, जीरो है टू है थ्री है, अप टू इन्फिनिटी कोई भी नंबर हो वो लिखना पड़ेगा, मगर वन है तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और एग्जाम्पल ले लेते हैं, और एग्जाम्पल क्या इस, इसको और अच्छा समझते हैं। जैसे a to whole to the power two है तो इसका मतलब हुआ ए इंटू ए, ठीक है। और a whole to the power three है, इसका मतलब हुआ a into a into a, तो ये आपको समझ आ रहा होगा, ठीक है। और ये बना दिया आपका ए, ये आपका बना दिया ए स्क्वायर, ये बना दिया आपका ए क्यूब। अब डिफरेंस समझना है कि होता क्या है पहले। और अगर मान लीजिए मैं एग्जांपल लेता हूँ टू ए स्क्वायर, ठीक है, अगर मैं ऐसा लिख दिया टू ए स्क्वायर का मतलब हुआ कि two into a into a, ठीक है। इसको जब मैं फर्दर सॉल्व करूंगा तो क्या होगा, two a into a, a square और two into a square two a square, ठीक है। अब देखिए कुछ और एग्जांपल लेता हूं क्योंकि मुझे समझाना है कि टू ए स्क्वायर और मान लीजिए मैं एग्जांपल लिखता हूं टू ए होल स्क्वायर। अब इन दोनों में डिफरेंस क्या है, देखने से तो दोनों सेम ही लग रहा है बट है बहुत बड़ा डिफरेंस। टू ए स्क्वायर मतलब हुआ two into a into a equal to two a square, और टू ए होल स्क्वायर का मतलब हुआ कि देखिए होल स्क्वायर मतलब कि टू ए दो बार लिखा आएगा, मतलब दो बार multiply होगा, तो two a into two a, ये कितना हो गया a into a a square और two into two four a square. Difference आपको समझ आया कि टू ए स्क्वायर या फिर टू ए होल स्क्वायर का मतलब, मेरा मत, समझाने का यही मतलब है कि अगर ये ऐसा लिखा है और ये ऐसा लिखा है, इसका मतलब ये नहीं होता है कि ये दोनों सेम है, ठीक है। सेम कैसे नहीं है तो आपको यहाँ समझ आ रहा है, ठीक है, कि टू ए स्क्वायर हो जाता है जैसा ही वैसा ही लिखा गया, और टू ए होल स्क्वायर का मतलब हो जाता है फोर ए स्क्वायर। अगर अभी नहीं समझ आया तो मैं कुछ और एग्जाम्पल लेके समझाता हूँ। जैसे मैं एग्जाम्पल ले लेता हूँ कि नाइन ए स्क्वायर, ठीक है, नाइन ए स्क्वायर का मतलब होता है कि nine into a into a, है ना, nine into a into a मतलब नाइन ए स्क्वायर हो गया, ठीक है। अब इसी को हम और कैसा लिख सकते हैं, अभी देखिए इसको मैं क्या लिख सकता हूँ और, तो देखिए नाइन को हम कैसा लिख सकते हैं, थ्री इंटू थ्री लिख सकते हैं, है ना, थ्री इंटू थ्री लिख सकते हैं ना, इंटू ए इंटू ए, मतलब यही हो गया थ्री थ्री या नाइन और a into a a square, तो नाइन ए स्क्वायर आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। और इसको कैसे लिख सकता हूँ मैं, इस थ्री को एक इस ए के साथ multiply कर दिया तो कितना हो गया थ्री ए इंटू, और इस ए को इस थ्री को ए से इस ए से multiply कर दिया तो क्या हो गया, ये भी थ्री ए, तो three a into three a क्या हो जाएगा, थ्री ए होल स्क्वायर, ठीक है। मतलब ये और ये दोनों अब सेम है, या फिर देखिए इसको डबल बार लिखेंगे तो three a into three a क्या हो जाएगा, नाइन ए स्क्वायर वापस से आ जाएगा। आप इसको जितना प्रैक्टिस करेंगे तभी ये समझ आएगा, अभी शायद नहीं समझ आ रहा हो मगर आप इसको लिखिए, उसके बाद ही इसको आप सॉल्व करें या समझने की कोशिश करें, ठीक है। लिखेंगे तभी आपको समझ आएगा, ठीक है। मैं बार बार बोल रहा हूँ, इसको थोड़ा मैं रब करता हूँ, कुछ और थोड़ा समझा देता हूँ एग्जाम्पल लेके, ठीक है। ब्रैकेट वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें ज़्यादातर बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, ठीक है। मैं कुछ फॉर एग्जांपल लेता हूँ, जैसे एग्जांपल लिया मैं माइनस टू ए, ठीक है, minus two a into minus three a, इसका क्या होगा, ए इंटू ए तो हमको पता है ए स्क्वायर होता है, टू इंटू थ्री कितना हो गया, सिक्स हो गया, अब माइनस माइनस होता है प्लस, लिखो नहीं लिखो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। फिर minus four a into two a क्या होगा, ए इंटू ए हो गया a square, four into two हो गया एट, अब माइनस इंटू यहाँ कुछ नहीं मतलब प्लस, तो क्या हो गया यहाँ पर ही माइनस, है ना। फिर एग्जांपल और कुछ ले लेते हैं, मान लीजिए नाइन A into minus three A, ठीक है। अभी मैं सिर्फ सिंगल वेरिएबल पे ही डील कर रहा हूँ, MULTIPLE VARIABLE आएगा तो मैं उसमें और अच्छा से आपको समझ आएगा, ठीक है। तो ए इंटू ए हो गया A square, nine into three हो गया ट्वेंटी सेवन, और प्लस इंटू माइनस हो गया माइनस, ठीक है। थोड़ा सा लिखने में थोड़ा गंदा हो जा रहा है, और इसको सही से लिखा, minus twenty seven A square, ठीक है। होप यू अंडरस्टैंड। आज के लिए इतना ही। आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस लीजिए, नंबर ऑफ क्वेश्चंस बढ़ाइए तो आपको और अच्छा से समझ आएगा, ठीक है। और इसके आगे मैं, अ, मल्टीप्लिकेशन का ही बनाऊंगा वीडियो, अ, जो कि MULTIPLE VARIABLES होगा, means A B C D और भी बहुत सारा तरह तरह का क्वेश्चन मैं लूँगा, उससे आपको और अच्छा से समझ आए। और मैं टेंथ तक इसको कवर करूँगा, टेंथ का syllabus जो है मैं वो भी कवर करने वाला हूँ, ठीक है। तो आप प्लीज़, अ, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.